पंजाब के केबिनिट मंत्री नव्जू सिंग सिधू लुद्याना पहुंचे जहां वो प्रवासी सहित पर दो दिवसी इंडरनेशनल कॉन्फरेंस पे भाग लेने पहुंचे थे इस असर पर सिधू ने कहा कि विदीशों में बसी पंजाबियों की रूह आज भी पंजाब में बसती है अज दा एक फंक्शन बड़ा महत्व हो एक साहतिकार जदों विदेश जन्द है और अपने वदन दी मिटी देले लिख दा है ओदा शरीर पा माँ उत्यों वे ओधी हूँ जदों पंजाब देविच वस्दी है एस पावना दा सानुसतकार करना चाहीदा है पावे ओधी यहां प्रापटियां इत्यों उन्हां कुम महफूज रखना पावे ओधी इन्वाल्वमेंट पंजाब दी उस सारी देविच हर पदर दे उत्ते हैं पंजाब ने हमेशां दित्ता है और उस देंदी प्रथादे विच पंजाब अज भी इन्हां नूं इन्वाल्वमेंट दे सगदा है जे असी एक पीडी नूं मिस करके और इना दे बच्चे जड़े उत्ते सेटल हुए है उना तक पहुँचे फेर बस मिस हो जानी है सो चाहे इना नूं सिंगल विंडो सिस्टम जी दिन आल ए आके इतने इन्वेस्टमेंट करके पंजाब दी उस सारी दे विच अपनी इन्वाल्वमेंट अपना योगदान पासकन चाहे इस साहित्यदा संकलन करके इना नूं पार्ट एंड पार्टनर्स बनोना पंजाब दी गवरन्स दे विच इसे युनिवरस्टी दे विच चेर स्थापित करके इस सारे संकलन नूं इजद मान सम्मान मर्यादा देनार ओनर करना चाहे इना नूं इन्वाइट करना इन्वेस्टमेंट दे ले और इननूं फसिलिटेट करना कमिशना तो परेयो के 10% तो परेयो के दो करोड पंजाबी है जे दो करोड पंजाबी नुँ टुरिजम रही असी अपनी जड़ दिना जोड़ दिये और ओ आतुर ने ओ अपने बच्चे नुँ पंजाबी सिखाने चाहने चाहने है वो तखतां दे उत्ते आके दर्शन करने चाहूं दे है पंजाब दिया कहानियां अपने बच्चान उसन हो दिया है जोड़ना चाहिए होर बहुत एह जे कुल अच्छन कम होए कुकर्मी कम होए जड़े पिछले तास साला ने पे चाहिए असी उना नो पिछे हटाके एक नमी सवेर एक नमा सूरज एक नमी स्रिजन दी शुरुआत करना चाहूने है और उना धो करोड पंजाबिया नो पंजाब दी एस नमी उसारी चे इन्वॉल्फ करना चाहिए राना गुजीत सिंग के स्तीफे पर सिद्धु ने कहा कि उनको इसके बारे में पूरी तरह नहीं बता और बात की तहे तक पहुझे बिना उस बारे में कुछ भी नहीं कह पाई नगनिगम चुनाव के बारे में सिध्धु ने बताया कि चुनाव 3 फरवरी से 20 फरवरी के बीच होंगे और टिक्टे मेरिट के आधार पर दिये जाएंगे सरकार के पास ग्रांट की कवी नहीं है और जब उनकी कार्पोरेशन बन गई तब सब की तरह लुद्याना में भी ग्रांट जारी की चाएगे साज टीवी की खास रिपोर्ट साज टीवी सबसे आगे सबसे पहले बने रही है हमारे साथ पलपल की खबरों के लिए